हलो दोस्तों कैसे हैं आप सब एक बार फिर से स्वागत है आप सबी का हमारे इस यूट्यूब चैनल टूर वितराकेश पर आज हम एक्सप्लोर करने वाले हैं राजस्तान में मौजूद कुछ बहतरी इन टूरिस्ट प्लेसेज को दोस्तों राजस्तान में घूमने की जगह ढूना ऐसे है जैसे मोतियों की धाल में मोति चुनना पूरे राजस्तान में गाउं से लेकर शहर तक ऐसी कोई जगह नहीं है जो घूमने लाइक ना हो राजस्तान के गाउं को चमतकारों का खजाना कहा जाये तो ये गलत नहीं होगा क्योंकि यहां की परंपराये, सांसकर्तिक प्रथाये, लोग कलाकार और कारीगर जो अपनी संसकर्ती और परंपराओं को संजोय रखने के लिए सदियों से उनका अभ्यास करूने जीवित रखे है आप जब भी राजस्तान जाये तो यहां के ग्रामीन आचल का अनुबव लेना बिल्कुल न भूले यहां का रहन सहन, यहां की संसकर्ती, यहां की परंपराओं और यहां की पारंपरिक पोशाक आपको एक अलगी अनुबव कराएंगे दोस्तो राजस्तान में कुछ बेहत प्रसित शहर और जगे भी है जिने आपको जरूर घूमना चाहिए तो चलिए दोस्तो आपको लेकर चलते हैं राजस्तान के एक शांदार सफर पर और जानते हैं राजस्तान में घूमने की टोप 7 जगव के बारे में लेकिन उससे पहले अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि इसे सब्सक्राइब कर ले और आप इस वीडियो को कहां से देख रहे हैं नीचे कोमेंड में जरूर बताए तो शुरू करते हैं आज का ये शांदार सफर मेरे या नियाप के दोस्त राकेश परजपती के साथ पहले नमबर पर आता है जैपूर जैपूर एक खूबसूरत शहर है जो राजस्तान राज्ये की राजधानी भी है ये शहर राजस्तान के सबसे उची जगहों में से एक है जैपूर में मौझूद कई विशाल किलो और महलो को देखने के लिए दुनिया भर से लोग आते हैं राजस्तान की ये जगह सबसे पुरानी है जो आज भी अपनी सुन्दरता की वज़े से पुरे राजस्तान में फैमस है जो भी लोग पिंक सिटी घूमने के लिए आते हैं उनके लिए ये टूर बहुत ही यादगार बन जाता है आमेर फोर्ट, जैगड फोर्ट, हवा महल, जनतरमंतर, जल महल, नहरगड फोर्ट, सीटी पेलेज जैसे कई सारे ऐसे पेलेज भी मौजूद है जो आपके जैपू टूर को खास बनाते हैं नेक्स्ट इस जैसलमेर, ये खूबसूरा शहर राजस्तान के पूर में पाकिस्तान से सटा हुआ है राजस्तान में घूमने के लिए अच्छी जगों में से इसको एक कहा जा सकता है दोस्तो जैसलमेर पर हमने पहले ही एक डेडिकेटेट वीडियो बनाया हुआ है जिसके लिंक आपको उपर आई बटन और नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी जहां से आप उस वीडियो को देख सकते हैं जैसलमेर शहर को गोल्डन सीटी के नाम से भी जाना जाता है इस जगह पर आप डेजर्ट और जीफ सफारी का भी मजा ले सकते हैं जोटपूर ये शहर 563 सालों पहले बना था ये शहर राजस्तान के सबसे बड़े शहरों में से एक है जोटपूर को संसीटी के नाम से भी जाना जाता है इस जगह पर लोगों की सबसे ज़्यादा आबादी पाई जाती है इस खूबसूरत जगह को देखने के लिए भी दुनिया बर से लोग यहां आते हैं नेक्स्ट इस माउंट अबू ये खूबसूरत हिल स्टेशन राजस्तान का एक मातर हिल स्टेशन है जिसे राजस्तान का सिमला भी का जाता है माउंट अबू राजस्तान का सबसे ज़्यादा आकरशित करने वाला टूरिस्ट अट्रैक्शन है इस जगह का शांत वातावरन और अच्छी जलवायू रहती है जिसके कारण लोग यहां आना बहुत पसंद करते हैं माउंट अबू में राजस्तान का सबसे उंचा पहाड भी मौजूद है मानसून के समय यहां की हर्याली दिल चीरने वाली होती है नेक्श्ट इस बीकानेर देश के हर हिस्से में आपने बीकानेर मिश्टान भंडार तो देखाई होगा इसी बीकानेर की मिठाई पूरे देश बर में फैमस है यह शहर राजस्तान के सबसे लोग प्रिये शेहरों में से एक है इस जगह की बहारी और अंदर की खूपसूर्ती देखने के लिए दुनिया बर से लोग यहां आते हैं यह जगह अपने स्वादिस्त मिठाईयों और स्नेक्स की वज़े से पूरे देश में पूपूलर है इस जगह पर अलग-अलग जगह उपर मेलो का भी आयोजन होता है नेक्स्ट इस उद्यपूर यह शहर राजस्तान में गूमने के लिए सबसे अच्छी जगों में से एक मानी जाती है और इस शहर को वैनिस ओफ इंडिया भी का जाता है यह जगह अपने सुन्दर महलो और जीलो के लिए जानी जाती है इस जगह की खूपसूरती को देखने के लिए देश वीदे से भारी संक्या में लोग आते हैं इस जगह पर बहुत सारे महलो को तुड़वा कर बड़े बड़े होटल बनवाए गये हैं जो देखने में अद्बूत है जब भी छुटियों के दिनों में आप राजस्तान आने की योजना बनाते हैं तो आपको उध्यपूर गूमने जरूर आना चाहिए ये जगह आज भी अपने सिंसकर्ती के लिए जानी जाती है चितोड़गर राजस्तान में गूमने की टौप जगों में से एक है हर साल भारत के कोने कोने से लाखों लोग याँ घूमने के लिए आते हैं ये जगह अपने खूबसूरत किलो की वज़े से बहुत मशूर है जो कि एक पहाड के उपर बना हुआ है ये किला 701 खेतर में पहाड को काट कर बनाया गया था तो दोस्तों ये थी राजस्तान की टौप 7 टूरिस्ट डेस्टिनेशन अगर आप राजस्तान के बारे में और जानना चाते तो नीचे कॉमेंट में पाट्टू जरूर लिखें और आपको इस वीडियो में सबसे अच्छा क्या लगा यह भी नीचे कॉमेंट में जरूर बताएं और आगे भी हमारे साथ जुड़े रहने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूलें आपसे फिर मुलाकात होगी एक नए वीडियो के साथ जै हिन जै भारत